चीर के जमीन को मैं उम्मीद बोता हूं, मैं किसान हूं, चैन से कहां सोता हूं। नमस्कार, खम्मा गणी, राम राम साहब। भारत एक कृषि प्रधान देश है जहां किसान धरती को धरती माता कहकर पुकारते हैं। माँ बेटे का रिश्ता किसान के जज्बातों में, किसान के व्यवहार में दिखाई देता है। लेकिन दिन रात मेहनत करने वाला हमारा किसान, कुदरत के कहर से लगातार लड़ने वाला हमारा किसान तब अकेला पड़ जाता है जब सिस्टम उस पर सितम ढाता है। नवाचार और मेहनत के बावजूद अक्सर हमारा किसान कागजी जंग में पिछड़ जाता है। लेकिन कुछ संस्थाएं लगातार किसानों को संवारने की कोशिश करती रही हैं। इनमें से एक है बैंकिंग सेक्टर। बैंकों के सहयोग और मार्गदर्शन की किसानों को जरूरत भी है और वक्त की मांग भी है कि बैंक किसानों के हित में काम करे और उनका जीवन संवार दे। जब पीएनबी जैसा राष्ट्रीय और पुराना बैंक किसानों के साथ खड़ा हो तो उम्मीदें और भी बढ़ जाती हैं। पंजाब नेशनल बैंक इस वर्ष अपनी 125वीं वर्षगांठ मना रहा है। पीएनबी और किसानों का रिश्ता सवा सौ सालों में कितना गहरा हुआ है, किस तरह से PNB बैंक इन लोगों के साथ संबल बन के खड़ा है, आज इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में एक खास मेहमान को हमने आमंत्रित किया है। जी हां, हमारे साथ हैं पीएनबी की जोनल हेड विभा एरन जी। विभा जी, आपका सबसे पहले तो हमारे टीवी पर बैठे दर्शकों की तरफ से राम राम साहब।
राम राम। सभी किसान भाइयों को नमस्कार, खम्मा घड़ी।
जी विभा जी, जब किसान खेत में काम कर रहा होता है और कई बार उसे बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है उसे आर्थिक सहायता की, सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है उसे उस संबल की जो उसे सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार मौसम का कहर आता है। इन सब चीज़ों पर हम बाद में बात करेंगे, पर सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कहाँ से शुरू हुई पीएनबी की यात्रा?
हाँ, सो सुनील जी, मैं सभी किसान भाइयों को बताना चाहूँगी और बहुत सारे किसान भाई हमारे साथ आ, मतलब दशकों से जुड़े होंगे।
जी।
मुझे उम्मीद है जो हमारे सब श्रोतागण हैं, जो हमें देखने वाले दर्शक हैं, किसान भाई, उनमें से बहुत से हमारे साथ दशकों से जुड़े होंगे, क्योंकि पंजाब नेशनल बैंक की जो यात्रा शुरू हुई वो उसको आज 125वां साल लगने वाला है। 12 अप्रैल बैसाखी के दिन हमारे बैंक की स्थापना उस समय के अनडिवाइडेड इंडिया में, यानी कि लाहौर के अंदर इसकी स्थापना लाला लाजपत राय ने की थी और उनके जैसे और भी कई सारे स्वतंत्रता संग्राम के सेनानियों ने मिलके अपने देश के पैसे से अपने देश के लोगों के लिए और अपने देश के लिए उन्होंने ये बैंक की स्थापना की थी। तो आप सोच ही सकते हैं कि इसका सफ़र सवा सौ साल हम लोग कंप्लीट होने जा रहे हैं और 12 अप्रैल को हमारा फाउंडेशन डे है जो कि हम बड़े धूमधाम से सेलिब्रेट करने वाले हैं।
जी।
तो उस सफ़र में आप, मैं ये कह सकती हूँ बहुत विश्वास के साथ और बहुत आ, कहना चाहिए कमिटमेंट के साथ कि बैंक जो है हमारा वो हमेशा से ज़मीन से जुड़ा रहा है और किसानों की और हमारे पूरे ही जो एक सामाजिक जीवन में जो भी उसके लिए उत्तरदायी हमारे पिलर्स हैं, जो उसके स्तंभ हैं, उनको बैंक ने पूरी तरह परिपोषित किया है और देश के निर्माण के लिए उसके लिए जो भी ज़रूरी है वो हमने बहुत बखूबी किया है।
जी।
और उसमें किसान भाई तो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण कड़ी है। जैसा कि आपने सच कहा है कि जो ये शस्य श्यामला धरती है उसमें अपने पसीने का लहू बहा के जो किसान उसको जन्म देते हैं पूरे हमारे अन्न को और इस पूरे देश के धन को और पूरे देश के खुशहाली को, तो उनके लिए तो हम भी बहुत ऋणी हैं और हमारा बैंक भी इसलिए बहुत अच्छी तरह से कोशिश करते हैं हम।
जी।
और इस पूरी यात्रा में हमने हमेशा उनका ध्यान रखा है। और ये यात्रा ऑफ कोर्स बहुत बड़ी है, तो मैं इतनी जल्दी तो आपको कितना बता सकती हूँ, लेकिन मैं ये कह सकती हूँ पूरी प्रामाणिकता के साथ कि हम बहुत ही कमिटेड हैं अपने देश के लिए, अपने देश के एक आधार स्तंभ हमारे किसानों के लिए।
जी। जी हाँ, बैसाखी के दिन जो बैंक शुरू हुआ, निश्चित तौर पे बैसाखी असल में किसानों का ही त्यौहार माना जाता है।
हाँ।
तो आ, किसानों की उम्मीदें वाकई में पंजाब नेशनल बैंक से और भी बढ़ जाती हैं कि बैसाखी के दिन जो हमारे त्यौहार के दिन जो बैंक शुरू हुआ वो निश्चित तौर पे किसानों के साथ हमेशा खड़ा है। आपने बताया कि ये जब शुरू हुआ उस समय हिंदुस्तान अनडिवाइडेड इंडिया के में शुरू हुआ था। जब विभाजन हुआ उस समय भी बहुत सारी परिस्थितियां ऐसी आई होंगी, उन दिनों में किस तरीके से इसकी यात्रा रही, थोड़ा बताएं हमारे दर्शकों को।
हाँ, सो मैं ये बताना चाहूँगी कि हम जब लाहौर से दिल्ली में शिफ्ट हुए तो उस समय का वातावरण आप सोच ही सकते हैं कितना कठिनाई भरा दौर वो रहा होगा।
जी। जी।
लेकिन बैंक में जो उसका एक बेसिक उसका डीएनए है, जिसको कह सकते हैं आप, जो उसकी एक सोच है, जो उसकी नींव रखने की जो एक वजह थी, वो देश की सेवा थी।
जी। जी।
तो इसलिए उस दौर में, उस कठिन दौर में हमारे बैंक ने जब हम पार्लियामेंट स्ट्रीट दिल्ली में आके हमारा हेड ऑफिस शुरू हुआ, तो ऐसे भी बहुत से हजारों लोग ऐसे आए जिनके पास सब कुछ छूट गया था।
जी।
उनके पास बैंक में तो अकाउंट है ये तो पता था, पर ये नहीं पता था वो अकाउंट क्या है, वो अकाउंट का नाम क्या है, उसका नंबर क्या है।
जी।
उसके बावजूद ये इस बैंक की डीएनए के अंदर है कि उस समय भी हमने उनकी सहायता की और उस कुछ भी उनके पास प्रमाण नहीं था, तब भी बैंक ने उनको सच्चा समझते हुए उनको पेमेंट किया, उनको पूरी तरह सेवा की।
हम्म हम्म।
और इसी का शायद ये शुभ आशीषों का परिणाम है कि इतनी लंबी जर्नी में उतने ऊंचे नीचे रास्तों में होते हुए हम आज भी खड़े हैं और आज भी हम तत्पर हैं सभी के सेवा के लिए, सभी के संबल के लिए, और हमेशा ऐसे ही रहेंगे।
तो क्या करने जा रहे हैं? 125वीं साल का जश्न आप मनाने जा रहे हैं, वर्षगांठ आप मनाने जा रहे हैं, किसानों के लिए क्या कुछ खास सोचा है आपने आगे के लिए?
आ, सुनील जी, हमारा किसानों के लिए तो एक बहुत बड़ा विशेष पोर्टफोलियो रहता है जो हम आ, हमारे को एक वो एग्रीकल्चर को लोन देना हमारा वन ऑफ द प्रायोरिटी है एज ए राष्ट्रीयकृत बैंक के रूप में भी, और ऐसे हमारी जो ग्रोथ जर्नी रही है उसके भी रिस्पॉन्स के रूप में भी हमें एग्रीकल्चर सेक्टर को तो विशेष रूप से हमें उनके साथ हम जुड़े रहते हैं।
जी।
तो डिपॉजिट के लिए भी और एडवांस के लिए भी हमारा तो एक, क्योंकि हम मोस्टली अगर आप देखें हमारे बैंक को तो हमारी सात हज़ार के करीब ब्रांचेस हैं, उसमें से लगभग सेवेंटी परसेंट ब्रांचें बिल्कुल पिछड़े और अति पिछड़े क्षेत्रों में हैं, यानी कि पूरा रूरल बैकग्राउंड में हम लोग हैं।
जी। जी।
हमारी आउटरीच जो है वो पूरी रूरल बैकग्राउंड में, क्योंकि हमारी अपनी सोच और देश की सोच के हिसाब से उसे जोड़ते हुए जहाँ भी अनबैंक्ड एरियाज हैं उनमें हम उप, हमें उपस्थित रहना है और हम उपस्थित हैं। तो उसके द्वारा हम एग्रीकल्चर सेक्टर को डेफिनेटली ज़्यादा रीच करते हैं, क्योंकि हम वहाँ एक या दो बैंक के रूप में ही हम वहाँ पर रहते हैं, हम रहते हैं या एसबीआई रहता है, तो हम में से कोई तो एक ज़रूर रहता है और हम मोस्टली ऐसे सेक्टर में हैं, तो हमें उन्हें रीच करने का बहुत कारण मिलता है, बहुत उद्देश्य मिलता है और बहुत ये रेलेवेंट होता है हमारे लिए भी और वहाँ उपस्थित जो जनाधार है उसके लिए भी कि हम उनको उस तरह के लोन दे सकें और उनको हम डिपॉजिट्स ले सकें।
जी हाँ। जी।
तो हमारे लिए किसानों के बहुत सारी स्कीम्स हैं, जैसे केसीसी है, दूसरे हॉर्टिकल्चर में है, डेयरी में है, फिशरी में है, और अब रिसेंटली मतलब अभी जो लेटेस्ट समय की मांग को देखते हुए बैंक ने अभी फिशरी और एग्रीकल्चर के लिए भी खास स्कीम्स निकाली हैं और उनको भी मेन एग्रीकल्चर में काउंट किया है, क्योंकि वो एक टाइप से एक एलाइड एक्टिविटी है, देखा जाए तो डेयरी है, पोल्ट्री है, ये सब एलाइड एक्टिविटी है।
जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ।
इसमें फिशरीज़ को और इन सबको अभी हमने मेन स्ट्रीम एग्रीकल्चर के हिसाब से मानना शुरू किया है, तो उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट का उनको बेनिफिट रहता है और हमारी अप्रोच रहती है और हमारी प्रायोरिटी रहती है और उनकी डिमांड रहती है, तो मेरे ख्याल से हम एक दूसरे को मैच करते हैं।
जी हाँ।
इसी तरह से डिपॉजिट में भी हमने अभी स्पेशल रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाले हैं जो बाकी राष्ट्रीयकृत बैंकों से बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं अपने किसान भाइयों से अपील भी करूंगी कि एक तो राष्ट्रीयकृत बैंक में आपको एक विश्वास होता है और एक उनका एक तरीका होता है काम करने का जो बहुत काफ़ी हद तक मैं समझती हूँ गांव के परिवेश से जुड़ा है।
जी।
वो लोग किसी को बितराते नहीं हैं और हर आदमी welcome है। वो मतलब हमारी जो बैंकिंग है वो एक मास बैंकिंग है, वो कोई क्लास बैंकिंग नहीं है।
जी हाँ।
उसमें कभी भी हमारे किसान भाइयों को ब्रांच के अंदर आते हुए कभी झिझक नहीं लगेगी कि भाई कोई बहुत सूटेड बूटेड लोग बैठे हैं, how to talk to them, ये उनको समस्या लगेगी नहीं, क्योंकि वो हमें हमारी जो एक सोच है और जो हमारा स्टाफ है वो सब उनकी ज़रूरतों को पूरा करने में लगे रहते हैं।
जी हाँ।
तो मैं उनसे ये अपील करना चाहूँगी कि जो आजकल हमने एक स्पेशल रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाले हैं, तो उसमें बाकी राष्ट्रीयकृत बैंकों से जहाँ तक मैं जानती हूँ, मतलब हो सकता है कोई अदरवाइज़ कहे तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं उनमें हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है।
जी हाँ।
अभी 333 दिन पर हम 7.10% दे रहे हैं, जो आपके लिए बहुत अच्छा है।
जी।
इसी तरह से 222 दिन, 111 दिन, उनमें हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट दूसरे बैंकों से कम से कम 30 बेसिस पॉइंट, यानी कि एक रुपये का तीसवां हिस्सा ज़्यादा जैसा ज़्यादा है।
जी हाँ।
तो मैं ये उनसे अपील करूंगी कि एक बहुत अच्छा मौका है, बैंक ने रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत स्पेशल रखे हैं इस समय और हमारे रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे ज़्यादा हैं डिपॉजिट के लिए।
डिपॉजिट के लिए जी।
सिमिलरली आपके पास और भी बहुत सी, ये तो बात हो गई एक एडवांसेस की और डिपॉजिट की, जो बहुत पूरी स्कीम्स हमारे पास अवेलेबल हैं।
जी हाँ।
इसके अलावा मैं उनसे एक बात और कहना चाहूँगी कि जैसे हमारे एक लाडली करके स्कीम है, तो उसमें जो छोटे बच्चे लड़कियां रहती हैं, तो मेरे ख्याल से वो बहुत ही तीन महीने के बच्चे से लेके आप 18 साल तक की, 10 साल तक की लड़की की एफडी बनवा सकते हैं और उसमें आधा परसेंट इससे भी ऊपर ब्याज है।
जी। जी।
तो वो ज़्यादातर लोगों को पता नहीं होता है और ये उनको जानने में अच्छा रहेगा क्योंकि वो बच्चों के, लड़कियों के लिए स्पेशल स्कीम है।
जी हाँ।
वो वैसे तो हमारे गवर्नमेंट की स्कीम है, पर राष्ट्रीयकृत बैंक उसको खास तौर से प्रमोट करना चाहते हैं क्योंकि हमारी क्लाइंटेल ऐसी है। तो मुझे मौका मिला उनसे संवाद स्थापित करने का, तो मैं चाहूँगी कि मैं उन्हें ज़रूर बताऊँ कि लाडली करके जो स्कीम है वो लड़कियों की पढ़ाई के लिए या उनके किसी खास काम के लिए एक विशेष स्कीम है जिसमें आधा percent interest over and above bank rate है।
जी हाँ। जी। मैडम, अभी आपने बात की केसीसी की, किसान क्रेडिट कार्ड की।
तो हाँ हाँ।
इसके अलावा जो इस समय पर प्रधानमंत्री जी की भी योजना है कि किसानों की आय को दुगनी किया जाए, दुगनी करने के लिए उन्हें फिर से पैसे की जरूरत पड़ेगी क्योंकि उन्हें वो दूसरे अलाइड एक्टिविटीज करनी पड़ेंगी या अपनी फसल में कुछ वैल्यू एडिशन करना होगा, तो उसके लिए क्या केसीसी के अलावा भी कोई ऋण की योजनाएं हैं जिसमें कि वो अपने बिजनेस के लिए या इस तरह के कामों के लिए अलग से पैसा ले सके?
हाँ। हाँ, ऐसे तो बहुत स्कीम है, जैसे रूरल सेक्टर में इवन गोडाउन बनाने के लिए भी स्पेशल स्कीम है जो कि एग्रीकल्चर में ही आती है, तो वो सब काम करके भी वो अपनी इनकम बढ़ा सकते हैं।
जी।
और उसके अलावा बाकी भी कई सारी ऐसे चीज़ें जो आप अदरवाइज सोचते होंगे कि शायद ये एग्रीकल्चर नहीं है, पर वो एग्रीकल्चर में अब काउंट कर रहे हैं, जिससे उनकी इनकम डबल हो सके।
जी हाँ।
जैसे मार्केटिंग के लिए अगर आप कोई इक्विपमेंट खरीदते हैं एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के लिए, तो वो सब भी हम एग्रीकल्चर में काउंट करते हैं।
जी हाँ।
देयरफॉर रेट ऑफ इंटरेस्ट उसमें बहुत कंसेशनल रहते हैं।
जी।
एंड uh, इसके अलावा uh, जो आपने बात कही कि उनको कैसे और सपोर्ट मिले, तो उसमें ये मैं एक किसान भाइयों से निवेदन करूंगी कि उनको चाहिए कि जब वो बैंक से लोन लेते हैं या कभी भी कोई अकाउंट खोलते हैं तो उन्हें चाहिए कि एक बैंक में आजकल एक स्पेशल स्कीम है जो प्रधानमंत्री जी ने ही शुरू करी है, जो जीवन ज्योति स्कीम है और एक सुरक्षा स्कीम है, प्रधानमंत्री S B Y P M J B J J B Y.
जी। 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 जी।
तो उसमें क्या है, बारह रुपये में आपका इंश्योरेंस होता है और वो एक एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है जो पहले पचास हज़ार का होता था, अभी दो लाख रुपए उसमें आपको मिलते हैं एक्सीडेंट के केस में।
जी। जी।
और अगर आप उसमें तीन सौ तीस रुपये वाला दूसरा जीवन ज्योति वाला लेते हैं तो उसमें एक्सीडेंट के अलावा भी किसी कारणवश अगर डेथ होती है तो उसमें दो लाख का इंश्योरेंस मिलता है। मेरे ख्याल से ये बहुत चीपेस्ट है।
जी।
तो ये क्योंकि गवर्नमेंट की गिवन स्कीम है और एक राष्ट्रीयकृत बैंक इसको प्रमोट करते हैं, तो मेरा उनसे निवेदन है कि वो इस पर ध्यान दें, गौर दें, क्योंकि ये बहुत छोटा पैसा है, बेयरली एक रुपया एक दिन का है तीन सौ तीस में भी।
जी हाँ। जी हाँ।
तो वो उससे क्या है, उनका परिवार सुरक्षित रहेगा। कभी वो लोन लेते हैं, कोई प्राकृतिक आपदा तो एक चीज़ है, पर ये भी एक प्रकार से प्राकृतिक आपदा है, उनका परिवार उन पर डिपेंड करता है।
जी हाँ।
तो मैं कहूँगी उनसे कि वो याद रखें ये दो स्कीम, बारह रुपये की और तीन सौ तीस रुपये, इस नाम से याद रखें, क्योंकि किसान जब मतलब जाते हैं तो कई बार एक सिंपल तरीके से वो एक अमाउंट भी बताएं तो भी बैंक वाले समझ जाते हैं कि अच्छा ये बात कर रहे हैं, तो वो स्कीम का भी वो जरूर लाभ उठाएं, ये मेरी उनसे पर्सनल निवेदन है।
जी हाँ। जी हाँ। राम राम सा में अभी वक्त एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम और जानेंगे किस किस तरीके से पीएनबी साथ खड़ा है किसानों के, किस तरह से संबल बन के खड़ा है उनके साथ। देखते रहिए A1TV. ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का आपके इस खास कार्यक्रम राम राम सा में। जिन लोगों ने अपना टीवी सेट थोड़ा सा लेट ऑन किया है उन लोगों को बता दें कि आज हमारे साथ स्टूडियो में पंजाब नेशनल बैंक की जोनल हेड मौजूद हैं। अगर आपकी भी किसी बैंकिंग से समझ, संबंधित समस्या का कोई शंका है तो उसके समाधान के लिए आप हमें जीरो एक सौ इकतालीस चार सौ इक्यावन इक्यावन जीरो तीन पर फोन करके सीधे हमारे एक्सपर्ट से संवाद कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार इस समय पर हमारे साथ फोन लाइन पर एक दर्शक मौजूद है। जी राम राम साहब।
राम राम साहब।
जी
साहब मेरे एक तो सवाल है, एक मेरो सुझाव है, तो पहले काई करूं मैं?
<laughs> पहले सुझाव दीजिए आप, क्योंकि आपके सुझाव हमारे पास हमेशा आमंत्रित हैं। पहले आप सुझाव दीजिए।
मेरा तो सुझाव वो है कि आप आज आप यहाँ बैंक का कर्मचारी नहीं ले रहे हैं आप, और मैंने कोई सवाल पूछना कृषि से संबंधित, तो कोई इस तरह की व्यवस्था है कि भाई मैं फोन कर रहा था ना वो सवाल मेरे रिकॉर्ड करा दूं, तो अगली बार का मायने जब तो प्रोग्राम का मायने जब भी सवाल से रिलेटेड कोई आदमी आओ तो भी मेरे सवाल का जवाब दे दे।
जी। जी। जी हाँ, बिल्कुल आपका बहुत अच्छा सुझाव है। इस पे हम आ, कुछ ना कुछ करने का प्रयास करेंगे कि आपका सवाल हम लिख के रख लें, आपका सवाल हम आ, स्टोर करके रखें, जब भी कोई एक्सपर्ट आए तो उनसे बात कर लें। जी, अब स्वागत है आपके प्रश्न का।
हाँ, तो फिर मैं ठीक। हाँ, मेरा सवाल तो वो है कि आपने मैं शेखावाटी में रहूँ तो बड़े शेखावाटी में चार प्रकार का बैंक देख मन मन मिले बड़े।
जी।
एक तो ग्रामीण बैंक हुए, एक हुए सरकारी बैंक, नेशनलाइज बैंक जिन राष्ट्रीयकृत बैंक बोला पा, एक हुए प्राइवेट बैंक आईसीआईसीआई बैंक है, एचडीएफसी भी यहाँ की बैंक का हुए, और एक हुए कोऑपरेटिव बैंक।
जी। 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 जी।
ये चार प्रकार की बैंक है। तो आप में से मेरो सवाल वो है कि एक तो एक कौन सी काई है कि प्रकार के काम करे बिगो, और दूसरा एक मायने इसे रिलेटेड एक सवाल और है कि यहाँ की देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट है, देखिए ब्याज की दर है, आ, कौन सी ज्यादा सही रहे?
हम्म हम्म हम्म। जी। हाँ हाँ।
आपने पहली प्रेफरेंस कौन सी बैंक देनी चाहिए वो मन अगर बता दे तो कृपा होली आपकी।
जी। क्या शुभ नाम है आपका?
मेरो माता दीन नाम है, लक्ष्मणगढ़ से बोल रहा हूँ।
माता दीन जी, बिल्कुल आपके सवाल का जवाब मिलेगा। आपने शायद एक बार में ही एक ही प्रश्न में बहुत सारे प्रश्न पूछ लिए। प्रयास करते हैं हम कि आप तक आपको जवाब पहुंचाएं। मैडम।
हाँ माता दीन जी नमस्कार। देखिए ऐसा है कि जो आपने पहला सवाल पूछा है कि बैंक एक तो आरआरबी है, रूरल बैंक, दूसरे आपने बोला कोऑपरेटिव बैंक है, और एक जो नेशनलाइज बैंक जिसे हम पंजाब नेशनल बैंक है, और फोर्थ है जो आपके प्राइवेट बैंक है, है ना। तो देखिए बैंकिंग तो सभी कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा फर्क ये है कि जैसे रूरल बैंक जो होते हैं वो केवल रूरल में ही प्रेजेंट रहते हैं, वो केवल एक ग्रामीण क्षेत्रों में ही होते हैं और उनका दायरा थोड़ा सीमित होता है लोन देने का और डिपॉजिट लेने का, बाकी वो बहुत सारे काम हमारे जैसे नहीं करते, है ना। दूसरा कोऑपरेटिव बैंक जो है वो केवल एक क्षेत्र विशेष में ही ऑपरेट होते हैं, यानी कि किसी स्टेट गवर्नमेंट के अंदर में ही आते हैं और केवल एक स्टेट विशेष में ही, जैसे अब Rajasthan का जैसे दो तीन बैंक हैं मरुधरा वगैरह, तो वो केवल Rajasthan में ही काम करते हैं, पर वो एक कोऑपरेटिव बैंक है, उनको जब बनाते हैं तो जो पूंजी उसमें लगी होती है वो अलग तरह की होती है।
जी। जी हाँ।
और जो नेशनलाइज बैंक अगर इसके सामने अगर आप देखते हैं तो नेशनलाइज बैंक एक पार्लियामेंट के एक एक्ट के अंदर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में मान लीजिए बनते हैं, तो वो एक अलग तरह की स्टार्टिंग उनका पॉइंट है।
जी।
दूसरा उनकी रीच जो है, जो उनकी पहुंच है, वो पूरे देश में है।
जी।
जैसे एक नेशनलाइज बैंक हम हैं, पंजाब नेशनल बैंक है, दूसरे भी आप जानते हो बहुत सारे बैंक हैं आपके यहाँ, मगर देखें तो शायद बैंक ऑफ बड़ौदा बहुत होता होगा, स्टेट बैंक आपने देखा होगा, ये सब नेशनलाइज बैंक हैं।
जी हाँ।
तो ये पूरे देश में ऑपरेट करते हैं, ये पूरे देश में सभी तरह के काम करते हैं, बड़े-बड़े काम भी करते हैं, खाली रूरल में नहीं है। लेकिन हम रूरल में भी जैसे हमारे को एक गवर्नमेंट ने एक हमारा टारगेट रहता है कि हमें एग्रीकल्चर में मान लीजिए एक 18% लोन देना ही देना है, तो हमारा भी कर्तव्य बहुत कुछ रूरल के प्रति है और वो हम उसे निभाते हैं।
जी।
फोर्थ हो गया प्राइवेट बैंक। प्राइवेट बैंक वो पूरी प्राइवेट पूंजी से स्टार्ट होते हैं, यानी कि कुछ प्राइवेट लोग जो व्यक्तिगत रूप से एक बैंक स्टार्ट करते हैं वो उस तरह से होते हैं। हालांकि ये सभी आरबीआई के द्वारा रेगुलेटेड रहते हैं, ऐसा कोई नहीं है कि जो रेगुलेशन कुछ उन पे ना हो, लेकिन रेगुलेशन माने जो कंट्रोल है वो थोड़ा हम पे ज़्यादा होता है और प्राइवेट पे कम होता है। उसी तरह से सेवाओं की बात करेंगे तो हमारी जैसे एक सोच होगी कि हम आ, हर तरह के क्षेत्र में मौजूद हैं, क्योंकि जैसे आप पंजाब नेशनल बैंक अगर जानते हो तो पंजाब नेशनल बैंक आपको रूरल में बहुत जगह दिखाई देगा, सात हज़ार ब्रांचें हैं हमारी, तो हम रूरल में, सेमी अर्बन में हमारी बहुत ब्रांचें होंगी और हम एग्रीकल्चर में भी लोन करेंगे, हम फॉरेन करेंसी में भी लोन करेंगे, देश में भी करेंगे, बड़ी बड़ी जगह में भी, बड़े बड़े फैक्ट्रियों में भी। तो ये बस एक रीच का फ़र्क है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर जो होते हैं उनका पूरा देखिए आप समझ ही सकते हैं, वो उनका प्रॉफिट मोटिव ऑब्वियसली रहता है, और जो पब्लिक सेक्टर रहते हैं उनका आम जनता की सेवा और एक बैंक को एक सेवा की तरह सबको देना, क्योंकि वरना लोग प्राइवेट में पैसा रखेंगे तो खतरा है, इसके लिए इनकी स्थापना हुई है और इसीलिए इसे नेशनलाइज करके हम बैंक मतलब गवर्नमेंट ने ये चाहा है कि हम सबसे ज़्यादा लोगों के पास जाएं।
जी हाँ, बिल्कुल। जी हाँ, और जी जी प्लीज़ कंटिन्यू कीजिए।
और हाँ, दूसरा सवाल जो आपने पूछा है, एक तो ये पूछना चाह रहे हैं आप कि ये बैंक कैसे कैसे हैं, और रेट ऑफ इंटरेस्ट में देखिए पब्लिक सेक्टर डेफिनेटली उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट बेटर होता है, उनमें प्रोटेक्शन ज़्यादा आपको लगेगा क्योंकि वो एक गवर्नमेंट की गारंटी रहती है उनके पीछे।
बैंक के, हाँ जी हाँ। दूसरा है कि इनके रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या फ़र्क होता है वो आपने, हाँ
प्राइवेट में ऐसा कुछ नहीं है कि मैं ये कहूँ कि ऐसी कोई बात है, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है, बट पब्लिक सेक्टर पे लोगों का ज़्यादा विश्वास रहता है।
जी हाँ
रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करेंगे तो आ, आपको मैं बताऊं, अभी तो हमारे बैंक की तो बहुत अच्छी रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रही है। हमारा 333 दिन पे, जैसे मैंने अभी किसान भाइयों को विशेष आग्रह किया कि आजकल हमारे बैंक की तो विशेष रूप से रेट ऑफ इंटरेस्ट बाकी पब्लिक सेक्टर बैंकों से बहुत अच्छी चल रही हैं, तो वो उसका लाभ उठाएं। और जितनी भी वैसे सरकारी योजनाएं होती हैं उनका ज़्यादातर रूपांतरण या कहें इम्प्लीमेंटेशन, उसमें पब्लिक सेक्टर बैंकों का बहुत योग रहता है, योगदान रहता है। और जैसे इकोनॉमी की भी बात करें तो कमर्शियल बैंक जो हम जैसे पब्लिक सेक्टर बैंक है, उनका योगदान लगभग सत्तर परसेंट है। तो मैं समझती हूँ मैंने शायद कुछ आपका जवाब देने की कोशिश की।
जी हाँ, बिल्कुल सही आ, लग रहा है, क्योंकि और बात ये यही सबसे बड़ा फ़र्क है कि जितनी भी आ, सरकारी योजनाएं हैं वो सब के लिए जो भी ये पब्लिक सेक्टर बैंक है वो कटिबद्ध होते हैं उन्हें पूरा करने के लिए, लेकिन कुछ जो दूसरे बैंकों की जिनकी बात की उनकी कुछ सीमाएं होती हैं जिन्हें वो अपने हिसाब से पूरा करते हैं। एक और दर्शक इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं, बात करना चाहते हैं आपसे। जी राम राम साहब।
राम राम सर, राम राम सर।
जी।
मैं तासु आप पूछना चाह रहे हो कि एक तो मुर्गी पालन और दूसरो डेयरी उद्योग अपन लगा रहे हैं, तो बी के लिए केसीसी के साथ ही लोन मिले या कोई अलग से कोई लोन, लोन की व्यवस्था है?
जी, जी आ,
हाँ, आपका शुभ नाम?
मेरा राजेंद्र चौधरी है।
अच्छा अच्छा चौधरी साहब, ऐसा है कि मुर्गी पालन के लिए और दूसरे सब एलाइड एक्टिविटी जिसको कहते हैं ना,
राजेंद्र जी जी।
जी।
उस सब के लिए अलग अलग स्कीम है, कोई दिक्कत नहीं है। आप बैंक में जाएं तो आपको आवश्यकता अनुसार इन सब कामों के लिए अलग अलग लोन की व्यवस्था है।
जी हाँ, आप अपनी नज़दीक की ब्रांच में जाएं और नज़दीक की ब्रांच में जाकर आप जब वहाँ अधिकारी से मिलेंगे तो आपको इसके बारे में आ, सूचना दी जाएगी, इसके बारे में जानकारी दी जाएगी किस तरीके से आप वहाँ अप्लाई कर सकते हैं और किस तरीके से आपको ये लोन मिल सकता है उसके बारे में।
ये बिल्कुल अलग स्कीम है, स्पेशली इवन फिशरीज के लिए भी, मछली पालन के लिए भी है, और ये अलग अलग स्कीम है इसीलिए।
जी जी हाँ जी हाँ, और ये सारी स्कीम्स अलग हैं क्योंकि केसीसी तो जनरली लोगों लोग काफ़ी कुछ यूज़ करके बैठे होते हैं, तो उसके अलावा जब आप अलाइड एक्टिविटीज़ कुछ करते हैं तो उसके लिए आपको अलग से ऋण की व्यवस्था है। राम राम साहब, एक बार फिर से वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होंगे, देखते रहिए A1TV. जी हाँ, लीजिए एक बार फिर से हाजिर हैं हम आपकी इस आधुनिक चौपाल में, जिसमें आप सिर्फ एक छोटे से फोन कॉल के जरिए हमारे एक्सपर्ट से संवाद कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से एक और दर्शक इस समय रूबरू होना चाहते हैं हमारे आज के एक्सपर्ट से अपने सवाल के साथ। जी राम राम साहब।
राम राम सा, राम राम सा। साहब मैं गोपाल चौधरी बोल रहा हूँ, डिग्गी मालपुरा हूँ।
जी जी गोपाल जी, आभार आपका।
प्रथम तो आज आज आप कहीं जमा के दिल की बात सुन लिया कि बैंक आला को कार्यक्रम रखे आज।
जी
हमारी कई दिनों से इच्छा है कोई बैंक वाला आवे और बस आप अपना जो भी किसाना संबंधित सवाल है बाको निवारण होवे। तो साहब
आपको पूरा मौका है, आज आप पूछ सकते हैं।
बिल्कुल साहब पूरा मौका है। तो हमारो सवाल वो है आज को कि महा किसाना ने कशा कशा ऋण मिले है बैंक से और वे कहीं कहीं रूप में मिले है वे ऋण, तो वो बताओ माने भाई ऐसे ऋण मिला करे है थाने और ई के लिए ऐ चीजें चाहिए था के लिए, मतलब कहीं कहीं रूप में मिले वे।
आप लगता है सारे सवाल आज ही एक ही सवाल में पूछना चाहते हैं। विभा जी, बात वही है कि किसान को ऋण चाहिए अपनी खेती को आगे बढ़ाने के लिए, तो किस किस तरीके से वो अप्लाई कर सकता है, किस किस तरीके के ऋण आपके यहाँ मौजूद है?
चौधरी साहब नमस्कार। ऐसा है कि जो बैंकों के अंदर सभी तरह के ऋण मौजूद हैं आज की डेट में किसानों की सहायता के लिए, चाहे वो एक्टिविटी विशेष के लिए हैं तो भी, और अगर केसीसी के रूप में है तो भी, हॉर्टिकल्चर के लिए आप लेना चाहते हैं तो भी, कोई फिशरी का, पोल्ट्री का, या जैसे मुर्गी पालन के अलावा क्या गाय भैंस पालने के लिए भी, हर एक के लिए, डेयरी के लिए, सब चीज़ों के लिए अलग अलग ऋणों की स्कीम्स हैं।
जी
तो आपको जो भी आपका नीड है, जो आपकी ज़रूरत है, उसके हिसाब से आपको बैंक में जाना चाहिए और बैंक आपको आराम से ऋण देगा, क्योंकि बैंक के अंदर आज की डेट में हमारा किसान तो हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट है और हमारा काफ़ी उस पर फोकस है बैंक का, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। कोई भी आप स्पेशल जो आपकी ज़रूरत है ना, उसके हिसाब से आप ऋण ले सकते हैं। आपको पता ही होगा कि रेट ऑफ इंटरेस्ट का भी गवर्नमेंट की तरफ से सबवेंशन रहता है, तो चार परसेंट और तीन परसेंट मिला के सात परसेंट जैसे में आपको इतनी अच्छी सहायता मिल सकती है, जो कि साधारण ब्याज दर है, यानी कि सिंपल रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो इससे सस्ता ऋण कहीं नहीं है। और इसके अलावा मैं समझती हूँ कि आप अगर सब उसमें आपका अगर रिकॉर्ड अच्छा होता है, सिविल जिसको कहते हैं, तो वो आएगा। मतलब अगर कहीं आपने ऋण देने में देरी नहीं करी या ऋण कहीं आपका ऐसा नहीं हुआ कि माफ़ हुआ हो या कुछ ऐसा हुआ हो, तो आपको बैंक तुरंत ऋण देगा।
जी हाँ, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री यानी जिसे कि हम अपनी भाषा में, किसानों की भाषा में साख कहते हैं, वो साख अगर आप मजबूत रखेंगे तो आपके साथ में जितने भी बैंक हैं वो बिल्कुल साथ खड़े हैं आपको लोन देने के लिए, आपको ऋण देने के लिए। विभा जी, एक चीज जो कि जब से प्राइवेट बैंक्स आए हैं तब से जो पब्लिक सेक्टर के बैंक्स हैं उन्हें थोड़ी सी दिक्कत हुई, लेकिन उसके बाद अब भी अब वो कंधे से कंधा मिला के उनके साथ तैयार हैं। पर फिर भी एक छोटा सा फर्क अभी भी है। वो फर्क है कि प्राइवेट बैंक्स में लोग बाहर जाकर अपनी योजनाओं की जानकारी देते हैं, लोग मार्केटिंग करते हैं, लोग उनसे एफडी लेने के लिए बाहर जाते हैं, पर शायद अभी तक जो पुराने बैंक हैं, आज पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो हैं, उनमें शायद अभी ये सुविधा उपलब्ध नहीं है जिससे किसानों तक उनकी स्कीम्स नहीं पहुंच पाती। तो क्या पंजाब नेशनल बैंक इसमें कुछ कर रहा है?
आ, ऐसा नहीं है सुनील जी, हमारे यहाँ भी एक्चुअली देखा जाए तो हम जो पुराने तरह के पब्लिक सेक्टर बैंक थे उनके तौर तरीकों में भी बहुत बदलाव है आज की डेट में।
जी।
और न केवल हम ऋण के लिए और डिपॉजिट के लिए बाहर निकल रहे हैं, बाकी बहुत सारे डिजिटल प्रोडक्ट्स के लिए हम आज की डेट में बाहर निकल रहे हैं, but also for other facilities जैसे फाइनेंशियल लिटरेसी सेंटर, जो एफएलसी के हम चौपाल चौपाल लगाते हैं गांव-गांव जाके, हमारे एग्रीकल्चर ऑफिसर जो काम करते हैं वो शायद कोई प्राइवेट सेक्टर बैंक वाला नहीं करता होगा।
जी। जी। ये शायद सबसे ज्यादा जरूरी काम है।
तो जो ये फाइनेंशियल लिटरेसी जिसकी हम आज अभी टीवी पे बात कर रहे हैं, हो सकता है कुछ मैं आपसे मोटी-मोटी बातें ही करूं, लेकिन जब कोई चौपाल पे हमारा कृषि अधिकारी जाता है और वहां अगर ये लोग जुड़ते हैं उससे, तो उनको वो जानकारी कंसिस्टेंटली और बहुत बारीक लेवल तक जाके मिल सकती है, जो वो इम्प्लीमेंट भी हो सकती है।
क्योंकि जी। जी हाँ। जी।
मान लीजिए वो जाते हैं उस चौपाल में, और ज़्यादातर पंचायतों में हमारे को तो पूरे 400, 800 इतना इतना हम चौपाल लगाते हैं, तो वो फाइनेंशियल लिटरेसी सेंटर जो हमने बनाए हैं, ये इस तरह का जो आउटरीच है, ये हो सकता है मॉडर्न मार्केटिंग ना भी हो।
जी। जी हाँ।
आप कह सकते हैं कि ये मॉडर्न तरीके की मार्केटिंग नहीं है, पर हम मार्केटिंग कुछ बेचने के लिए नहीं कर रहे हैं, हम उन्हें अपना हिस्सा समझते हैं।
जी हाँ, जी हाँ, जी।
हम सोचते हैं कि उनको जानकारी हो और उनकी जानकारी से उनकी आवश्यकता का जन्म हो, उस आवश्यकता की पूर्ति के लिए फिर हम हैं।
जी हाँ। जी जी हाँ।
तो वो फाइनेंशियल लिटरेसी सेंटर जो एक नई पहुंच और एक नई पहल मैं कहूँगी सरकार के द्वारा हुई है, बैंक के द्वारा हुई है, और हमने उसे बहुत ही सीरियसली हम उसको करते हैं। एक्चुअली हम उसमें यहाँ तक कि जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया है उनके नाम, फ़ोन नंबर इतना तक रिकॉर्ड क्रिएट करते हैं। मतलब वो कोई हवाबाजी नहीं है, वो एक्चुअली चौपाल में बैठ के वो सारा उनके साथ में डिस्कशन, हमारे एग्रीकल्चर ऑफिसर बहुत होते हैं, गांव-गांव में एग्रीकल्चर ऑफिसर हैं, वो जगह पे जाते हैं, उनकी किसानों की भूमि का पूरा जो मॉर्टगेज करने का प्रोसेस से पहले जो उनका नाप जोख है वो सब जाके करते हैं।
जी। जी।
तभी जाके आज एग्रीकल्चर में पब्लिक सेक्टर बैंक का तो सबसे बड़ा एक्सपोजर है।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
तो मे बी मॉडर्न तरीके से आप कह सकते हैं कि हम हर एक का दरवाज़ा नहीं खटखटाते, पर क्योंकि हमारे पास भी हमारे कुछ ना कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स हैं, कुछ ना कुछ बाधाएं हमारे को भी हैं, लेकिन उसके beyond we are trying to reach to the people.
जी हाँ,
And मुझे उम्मीद है कि जो ये फाइनेंशियल लिटरेसी सेंटर हमने स्टार्ट किए हैं, जगह जगह जाके चौपाल पे बैठ के पंचायत के जो रहते हैं हेड्स वगैरह, उनकी देखरेख में, तो उसका मैं कहूँगी किसान भाइयों को लाभ लेना चाहिए। गांव में कहीं कोई ऐसी चीज़ होती है तो जाओ, मिलो, Because हो सकता है बैंक एक एक आदमी के पास ना जा सके, पर जो एग्रीकल्चर ऑफिसर जा रहा है ना झोला लेके, उसके पास सारी डिटेल है और he will be really
जी हाँ। जी हाँ, और आपकी सबसे खास बात यह है कि आपके पास जो लोग हैं वो ज़मीन से जुड़े हुए हैं, जो कि शायद नए बैंक, प्राइवेट बैंक जो आ रहे हैं वो तो लैंग्वेज समझने में भी उन्हें बड़ी प्रॉब्लम होती है।
बिल्कुल। हाँ,
और जो Rajasthan का किसान है या किसी भी किसान की बात करें तो वो सबसे पहले जाके ये देखता है कि मैं अपनी बात रख पा रहा हूँ कि नहीं, सामने वाला समझ पा रहा है कि नहीं।
सही बात है। हाँ।
एक और दर्शक है मैम जो कि शायद आपसे बात करना चाह रहे हैं।
हम्म,
जी राम राम साहब।
राम राम साहब।
जी
गोविंद शर्मा बोल रहा हूँ साहब, जम्मू रामगढ़ से।
गोविंद जी, आभार है आपका बहुत बहुत, आपने फोन किया। जी
साहब एक सवाल था मेरा, ये जो बैंक वगैरह स्कीम और योजनाएं लॉन्च करते हैं हम लोगों के लिए, वो क्या हम लोगों तक पहुंच नहीं पाती और हमको जानकारी नहीं हो पाती पूरी तरह से, तो ये इसके लिए पीएनबी वगैरह बैंक क्या करते हैं, मतलब कैसे योजनाएं पहुंचा सकते हैं हम लोगों तक?
जी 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 हाँ, अभी विभा जी ने बताया, मैम चाहूंगा एक बार संक्षेप में इन्हें गांव में किस तरीके से आप चौपाल लगाते हैं वो थोड़ा सा इन्हें बताएं, शायद इन्होंने जिस फोन लगाने में बिजी होंगे सुन नहीं पाए हमारी बात को।
हाँ हाँ शर्मा जी, मैंने नमस्कार, मैंने अभी आपको वही कुछ बता रही थी मैं कि जैसे ये ज़्यादातर यही होता है कि बहुत जानकारी लोगों को नहीं होती और जानकारी कितना भी प्रयास हम भी करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एकदम आखिरी पॉइंट तक पहुंचने की अगर कोई दिक्कत आ रही है तो उसमें एक नया एक अभी आयाम जुड़ा, एक नया पहल करी गई है, उसको कहते हैं फाइनेंशियल लिटरेसी सेंटर, एफएलसी।
जी
तो वो एफएलसी एक प्रकार का अनौपचारिक तरीके से, यानी एक इनफॉर्मल तरीके से गांव-गांव में जो हमारे एग्रीकल्चर ऑफिसर हैं वो जाते हैं और पंचायत का जो भी पंच, क्या बोलते हैं, सरपंच, सरपंच के बात करके जो भी आपके लोग मुखिया सब रहते हैं उनके बीच में जाके वो बाकायदा लेडीज़ को भी और जेंट्स को भी उनके बीच में जाके वो सब चीज़ों के बारे में एक ज्ञान देते हैं।
सरपंच जी हाँ।
जो फाइनेंशियल लिटरेसी का मतलब है कि जैसे आप एक किसान हैं और आपकी ज़रूरत कोई ना कोई फाइनेंस लेने की है, तो मेरे को कौन सी स्कीम सूट करेगी, मैं कहाँ से लूँ, क्या ब्याज पड़ेगा, कितने दिन में देना है, ज़मीन कैसे रेहन होगी, उस पर कैसे कौन पट्टे में बताएगा कि ये मेरा मॉर्गेज कैसे होगा, ये सब जानकारी वो समय समय पे हमारे जो फाइनेंशियल लिटरेसी का जो कैंप चलता है उसके अंदर वो देते हैं।
जी जी
और इसमें मैं ये कहूँगी कि आप थोड़ा सा इस बारे में जागरूक रहें कि भाई कभी ऐसा होता है तो। और आपने कौन सा एरिया से आप आए, मैं वहाँ पे करवा भी देती हूँ। एरिया कौन सा बताया आपने?
जमवा रामगढ़ से, जमवा रामगढ़ से बताया उन्होंने, जमवा रामगढ़ Jaipur के पास में ही है।
चौवा रामगढ़, Jaipur के पास है, नोट कर लेते हैं हम।
जी हाँ।
मैं वहाँ पर एक स्पेशली जो आपके है ना वहाँ चौपाल लगवा देती हूँ। इस संडे तो नहीं, अगले वीक में, अगले हफ्ते में कुछ प्रबंध करा देते हैं, तो आप ज़रूर उसमें भाग लें। और मैं उनसे कहूँगी कि वो आपका नाम लेके भी और आप वहाँ मौजूद रहेंगे तो वो आपकी बात सुनेंगे और आप लोगों की सहायता करेंगे।
अच्छा, इन्हीं कैंप्स में मैम उन लोगों को भी शायद जानकारी देते होंगे आप लोग जो किसी कारण से पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें पेमेंट या डिफ़ॉल्ट में जा रहे हैं, तो उन्हें उसकी बताना कि आपको क्या करना है या क्या कुछ उनको डिस्काउंट देना, कुछ ये सब चीज़ें भी इन्हीं कैंप्स में होती हैं या इनके लिए?
हम्म। हाँ, इन्हीं कैंप्स में होती हैं, बिल्कुल बिल्कुल इन्हीं कैंप्स के द्वारा हम बहुत किसानों को अपील करते हैं कि देखिए आपने जो कर्जा माफ़ी का जो भी चलता रहता है, बैंक खुद भी कई बार जब कोई सूखा है, कोई बाढ़ है, कुछ है, उसके चलते जब आपका कोई ऋण देने में दिक्कत है तो बैंक तो खुद आपके दरवाजे पे जाके बोलता है कि भाई आप इतनी माफ़ी ले लो और इतना पैसा दे दो और आपकी ज़मीन छूट जाएगी।
जी। जी। जी हाँ।
लेकिन काफ़ी बार क्या होता है ना कि जैसे एक क्लैरिटी कहना चाहिए लोगों को, ये बात साफ पता नहीं चल पाती।
जी हाँ।
जैसा हम देखते हैं आम जनता तक हर बात पहुंचती नहीं और ब्रांच में भी वो जाते हैं तो मे भी कोई कहता नहीं है। तो ये अच्छा है कि मेरे पास ये एक प्लेटफॉर्म है और आपने मुझे धन्यवाद कि आपने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया कि मैं उनसे सीधा संवाद ये रख सकूं कि जब आपकी कोई एक फाइनेंशियल दिक्कत है तो बैंक से ज़्यादा आपको सहायता करने वाला कोई नहीं होगा।
जी।
आप कोशिश करें अपने बैंक में जाएं, वहां अपनी प्रॉब्लम बताएं, बैंक आपको हर संभव सहायता करना चाहता है। मैं आपको ईमानदारी से ये बात कह रही हूँ कि हम बहुत चाहते हैं कि लोग ऋण से निकलें और एक टाइम जिसको कहते हैं सेटलमेंट कई बार होता है, तो हम उसमें काफ़ी डिस्काउंट देके भी आपसे पूंजी थोड़ी जितनी होती है वो लेके भी आपका अकाउंट बंद करेंगे।
जी।
और जब हमसे होता है आपका अकाउंट बंद तो आपकी जो रिपोर्ट है, जो साख पत्र है, वो खराब नहीं होता है।
जी।
तो मेरी बार-बार विनती है अपने किसान भाइयों से कि वो समय से चुकाएं, और समय से चुकाने में अगर कोई बाधा आई है और आज आप बहुत दबे हुए हैं परेशानी में, तो कम से कम अपने ब्रांच मैनेजर के पास जाएं, उनसे बात अपनी बताएं। मैं आपको गारंटी करती हूँ, जैसा हम उनको बार-बार आदेश देते हैं कि वो आप तक जाएं, और अगर आप उनके पास आएंगे तो हो नहीं सकता कि वो आपकी मदद ना करें। कृपया आप इस सुविधा का लाभ उठाएं। लोगों को आप जाके स्वयं मिलेंगे तो बैंक आपको जितना डिस्काउंट होगा वो देगा। और मैं ये उम्मीद रखती हूँ कि ऐसा करने से आपको फ्यूचर में भी लोन लेने में कभी दिक्कत नहीं होगी। अदरवाइज एक बार आपका साख पत्र बिगड़ गया तो आगे आपको या आपके बच्चों को हमेशा दिक्कत आएगी। तो मेरी ये आपसे विनती है कि बैंक वैसे ही बहुत कोशिश कर रहा है, लेकिन लोग बढ़ के आ, आगे नहीं आते कि हाँ चलो पचास परसेंट दे देते हैं, आप छोड़ दो, लेकिन लोग आते ही नहीं है, बात ही नहीं सुनते हैं।
जी हाँ, आवश्यकता है तो बिल्कुल एक कदम आगे बढ़ाकर आप बैंक तक पहुंचिए, बैंक आपके साथ है, आपको हर जगह मदद करने के लिए तैयार है।
तो प्लीज़ आप इसका थोड़ा सा प्रचार प्रसार करें।
एक और दर्शक हैं इस समय जो कि बात करना चाहते हैं, हमसे जुड़ना चाहते हैं। जी राम राम साहब।
जी राम राम साहब।
जी
जी मैं राजीव बोल रहा हूँ Udaipur से।
जी राजू जी।
जी मैं किसान नहीं हूँ, एक बिजनेसमैन हूँ, लेकिन एक क्यूरियोसिटी का एक सवाल है कि जब किसान डिफॉल्टर हो जाता है, अगर उसने लोन लिया, लोन नहीं चुका पाया, तो क्या उसका नाम भी सिविल में चला जाता है?
जी।
और अगर चला जाता है तो जब सरकार उनका कर्ज माफ करती है, ऋण माफी करती है, तो क्या उनका नाम सिविल से निकल जाता है? क्योंकि बिजनेसमैन लोगों के साथ ऐसा नहीं होता है।
जी बहुत अच्छा प्रश्न है आपका मैडम। क्या सही बात है, बिजनेसमैन का तो सिविल में नाम रहता है, किसान का जब ऋण माफी हो जाती है, सरकार जब ऋण माफ कर देती है, तो क्या सिविल से नाम हट जाता है?
राजीव जी आ, नमस्कार। ऐसा है कि ये जो आपने सवाल पूछा है, हो सकता है बड़ा सामयिक आपको लग रहा हो, <clears throat> लेकिन ऐसा जो है सिबिल का जो डेटा है वो बिल्कुल बिना किसी इंटरप्शन के ही प्रोसेस होता है, जिसको कहते हैं S T P, state through processing. तो जो उसके अंदर इन है वही आउट होगा। तो आप सोच रहे हैं कि उनका अगर कर, कर, कर्जा माफी होगा तो वो उनके रिकॉर्ड में चढ़ेगा। आप ये मत सोचिए कि उनका नहीं चढ़ेगा, वो सबका चढ़ता है।
जी हाँ बिल्कुल, आप बिजनेसमैन हैं तो बिल्कुल निश्चित रहिए, जो आपके साथ है वही उनके साथ है, उनके इसके उन्हें इसके लिए कोई अलग से कुछ नहीं करना पड़ता। एक और दर्शक है इस समय जो कि बात करना चाहते हैं आपसे। जी राम राम साहब।
राम राम जी।
जी
हेलो।
जी सुन पा रहे हैं हम आपकी आवाज।
हाँ, मैं ये पूछ रहा हूँ मैडम से कि कोई किसानों के लिए ऋण के लिए कोई शाखा खोल रखी है क्या अलग से कोई? अलग से कोई सुविधा है क्या ब्रांचेज में, या शाखा ही खोल रखी हो कोई ऐसी?
किसान
आप किस क्षेत्र से आते हैं आप?
कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं Bhilwara से बोल रहा हूँ जी, हरिराम।
अरे बहुत ब्रांचेस हैं।
Bhilwara में किस जगह से? मेन Bhilwara से?
Bhilwara के पास गांव है मेरा तो, परंतु Bhilwara ही मानो आप तो।
जी Bhilwara के पास गांव है इनका।
अच्छा, आ, मैं आपका शुभ नाम?
आ, क्या हरिराम जी।
हरिराम है जी।
हाँ, हरिराम जी, हमारी तो जो गांव में ब्रांचेस हैं वो तो सब कृषि पे ही पलती हैं।
जी जी
आप ये मान लीजिए कि जितना भी रूरल एरिया में हमारी ब्रांचेस हैं और सेमी अर्बन में, उनका तो विशेष व्यवसाय ही कृषि है, तो अलग से तो ब्रांच नहीं कह सकते।
जी
वैसे हम सभी ब्रांचों में सभी ऋण करते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो ब्रांचें हैं, आप मान लीजिए कम से कम पाँच हज़ार ब्रांचें जो हैं वो तो बिल्कुल ही एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट हैं, और वो ऐसे ही ग्रामीण क्षेत्रों में हैं जहाँ इस तरह के लोन देने होते हैं। तो अलग से तो नहीं है, पर वो है ही एक्चुअली एग्रीकल्चर के लिए, उनका मेन व्यवसाय एग्रीकल्चर है।
जी हाँ, वो ब्रा, जो ब्रांचेज आपको जी हाँ जी हाँ, जो ब्रांचेज आपको सामने नजर आ रही हैं वही ब्रांचेज हैं जो कि ऋण भी देती हैं और बाकी सारे काम भी बैंक के हैं, वो सब करते हैं।
हाँ, अभी Rajasthan का एग्जाम्पल लें तो अस्सी परसेंट ब्रांचें हमारी रूरल और सेमी अर्बन में है।
जी।
तो वो उनका तो मेन फूड ही क्रेडिट यही है, एग्रीकल्चर ही है।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। चलिए वक्त है एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होते हैं और बात करते हैं बैंकिंग सेक्टर के बारे में, पंजाब नेशनल बैंक के बारे में। देखते रहिए A1TV। और ब्रेक के बाद एक बार फिर से हम लोग आप लोगों के बीच में हैं। जानते हैं विभा जी, और कौन-कौन सी ऐसी योजनाएं हैं जो किसानों के लिए हितकारी हो सकती हैं, जिन्हें किसान अभी नहीं अपना रहे लेकिन अगर अपनाएं तो उनके लिए बहुत ज्यादा अच्छी रहेंगी?
आ, सुनील जी, मैं वैसे तो प्रोग्राम के शुरू में कुछ मैंने बताया था, पर हो सकता है कुछ किसान भाई बाद में ज्वाइन किया हो उन्होंने टीवी का ये शो, तो मेरा उनसे यही एक बार फिर से निवेदन है कि एक तो आ, किसान हमारे आ, उनका क्योंकि जो क्रॉप पैटर्न है उसके हिसाब से उनको इनकम आती है और जो उनका प्रॉब्लम्स हैं वो हम बहुत सभी इस बात के प्रति संवेदनशील हैं।
जी। जी।
और मैं समझती हूँ इस देश की इकनॉमी आज भी पूरा एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है और किसान बहुत हद तक समय के ऊपर डिपेंडेंट है, मतलब मौसम के ऊपर डिपेंडेंट है। तो इसलिए उनको चाहिए कि थोड़ा बहुत वो अपनी इनकम, जैसे फाइनेंशियली अगर वो थोड़ा समझदार हों तो वो अपने आप को ऐसी किसी प्रॉब्लम जो आती है उनके पास समय समय पे, उसको वो बहुत बेहतर डील कर सकते हैं। तो इसलिए एक तो उनको चाहिए कि जब उनके पास इनकम आती है तो थोड़ी बचत ज़रूर करें, कोई ना कोई एक वो खाता ज़रूर बैंक में डिपॉजिट कर रखें और उसमें आ, कोई रेकरिंग डिपॉजिट वो रख सकते हैं जिसमें समय समय पर उनके पास एक हज़ार हो तो एक हज़ार भरें मासिक, पाँच हज़ार हो तो पाँच भर दें, किसी माह दस बज गए तो दस जमा कर दें, उसमें कोई बंधन नहीं होता है।
जी।
पर वो रेकरिंग डिपॉजिट जो फ्लेक्सिबल स्कीम होती है उसके द्वारा उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मिलता है वो फिक्स्ड एफडी का मिलता है, तो उससे उनको बहुत फ़ायदा हो सकता है। तो एक तो रेकरिंग डिपॉजिट की स्कीम उनके लिए बहुत अच्छी है। दूसरा एक और भी जो जैसे बीसी वगैरह गाँवों में बहुत होते हैं आजकल तो, तो बैंक जो ज़रूरी नहीं कि एक फिजिकल रूप में ही बैंक है, आज की डेट में बीसी के द्वारा हर जगह एक ना एक फाइनेंस जानने वाला व्यक्ति मौजूद है, उसके द्वारा वो छोटी बड़ी जमा भी ज़रूरी नहीं कि उनको बैंक ही जाना पड़े। और किसान का जो खेती का टाइम बहुत होता है, एक दिन भी वेस्ट करे तो पूरा मेहनत वेस्ट जाती है, तो उस समय उनको चाहिए कि वो बीसी से अपना संपर्क रखें, उसको पैसा जमा करें तो वो हमारे सर्वर से कनेक्ट होता है।
जी। जी।
अगर उन्होंने पैसा दिया वहीं के वहीं एंट्री हो जाती है, वहीं के वहीं रसीद मिल जाती है और वो उनके अकाउंट में उसी समय उसी दिन जमा हो जाती है जैसा कि वो बैंक में जाके करते।
जी।
तो वो बीसी वाला जो एक नेटवर्क है उसका वो लाभ उठा के हर समय की छोटे छोटे पैसे भी उन्हें जमा करने चाहिए। तो जो एक आने जाने का किराया भाड़ा बचता है और समय बचता है और सेफ बिल्कुल है ये।
जी।
तो किसानों के लिए मेरा एक अनुरोध तो ये रहा कि वो एक बीसी के द्वारा पैसा बहुत, जब भी अगर एक पचास रुपये भी बचे तो जमा करें, क्योंकि छोटी छोटी बूंद से ही घड़ा भरता है और वक्त बेवक्त यही पैसा आदमी के काम आता है।
जी।
और पब्लिक सेक्टर मैं कहूँगी, मेरे लिए तो मैं कहूँ तो अदरवाइज ना लें, लेकिन पब्लिक सेक्टर उनके लिए बहुत विश्वास के योग्य है और हम हमेशा किसान भाइयों के साथ खड़े रहे हैं।
जी।
उनको डिपॉजिट जो एक एफडी की स्कीम भी हमारे बैंक में बहुत अच्छी चल रही है, जिनमें दूसरे बैंकों से कम से कम काफ़ी ज़्यादा इस समय ब्याज दिया जा रहा है।
जी।
तो इस सुविधा का लाभ उठाएं। इस समय अप्रैल के महीने में काफ़ी फसल कट के उनके पास पैसा आता है, तो उस पैसे से वो कम से कम कुछ एफडी जरूर करें जो उनके लिए फ्यूचर में काम आएगी।
जी।
और बैंकों में क्या कई तरह की ऐसी एफडी भी बनती हैं जिस पे अगर आपने बीच में तोड़ाया तो उस पर पेनल्टी नहीं लगती।
जी।
तो ये उनको इतना भी पता हो ना तो भी वो जाके बोलें तो कोई भी उनकी हेल्प करता है। इसके अलावा जो फाइनेंशियल लिटरेसी सेंटर जैसे मैंने बताया वो जगह जगह पर होते रहते हैं, सिर्फ उनको थोड़ा जागरूक रहना पड़ेगा।
जी।
जैसे मैंने आज बात करी, वैसे जो किसान भाइयों ने फ़ोन किए तो मुझे बहुत अच्छा अनुभव हुआ कि उनकी बहुत अच्छी बात करने की सोच समझ और उनका लेवल है।
जी।
तो मुझे लगता है वो यहाँ से थोड़ा भी कोशिश करेंगे तो वो फाइनेंशियली अपने आप को साउंड बड़े आराम से कर सकेंगे।
विभा जी एक बार रोकना चाहूंगा, बीच में एक और दर्शक हैं जो कि आपसे बात करना चाहते हैं।
ओके।
जी राम राम साहब।
जी राम राम साहब।
जी।
साहब माका के है किसान पढ़िया लिखा कोनिया अपना Rajasthan का, तो थे यहाँ बताओ कि पीएनबी के कदम उठा रही है आके लिए, कोई समझाबा के लिए, कोई बैंकिंग सॉल्यूशन वगैरह करबा के लिए?
जी। जी। जी हाँ, बिल्कुल उसी पे मैडम जोर दे रही हैं बार बार कि हम, मैडम आप अपने जुबानी ही बताएं, लेकिन संक्षेप में बताएं, समय बहुत कम बचा हुआ है।
हाँ हाँ माता दीन जी, समय बहुत कम है। हाँ, फाइनेंशियल लिटरेसी सेंटर जिसको एफएलसी कहते हैं, वो हम कैंप लगाते हैं एफएलसी, और वो जगह जगह हम कैंप लगाते हैं।
जी हाँ।
हमारे एग्रीकल्चर ऑफिसर गांव-गांव में लिटरली दे गो और पे-, पेड़ के नीचे बैठ के सरपंच के साथ, वो तो चाहते ही हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आके उनकी बात सुने, अपनी बात कहें, क्योंकि वो एक बीच में सूत्र हैं आपके, तो आप उसका फ़ायदा ज़रूर उठाएं।
जी। जी हाँ।
इसके अलावा जो बीसी रहते हैं वो भी आपके गांव मोहल्लों में सब जगह रहते हैं, उनके द्वारा बिल्कुल सेफ है बिजनेस, क्योंकि वो बैंक के अंदर ही एंट्री करते हैं। जो उनके पास छोटे माइक्रो एटीएम दे दिए ना बैंकों ने आजकल उनको, तो वो माइक्रो एटीएम ऐसे ही है जैसे बड़े एटीएम, तो उसमें जब पैसा वो आपने जमा किया ना तो तुरंत जमा हो जाता है।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
तो उसके, उनसे भी आप जानकारी हासिल करें। और बैंकों, बैंक तो बहुत चाहते हैं कि हमारे किसान ज़्यादा जागरूक हों, ज़्यादा जानकार हों, तो आप इसका ज़रूर लाभ उठाएं।
एक और दर्शक है मैम, क्योंकि समय कम बचा हुआ है, लेकिन मैं चाहूंगा संक्षेप में उन्हें भी आप जवाब दें। जी राम राम साहब।
राम राम साहब।
जी।
सर मैं दीपक बात कर रहा हूँ जोधपुर के बोरुंदा से।
जी दीपक जी।
जी हमारे गांव से क्या बैंक काफ़ी दूर पड़ता है और पीएनबी आने वाले टाइम में क्या कोई इसका समाधान निकाल रहा है क्या?
जी।
क्योंकि आजकल देखा जा रहा है कि जो भी बड़े बड़े शोरूम है गांव में खुल रहे हैं, लेकिन बैंक अभी भी नहीं है।
हाँ दीपक जी, ऐसा है कि गांव में <clears throat> तो बैंक हमारा बहुत है, मुझे नहीं पता इस बैंक, इस गांव में जिससे आप आते हैं इसमें ब्रांच है या नहीं, पर अभी क्या है कि जो एक बीसी का सिस्टम है ना, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, उनके द्वारा बैंकों ने हर जगह अपनी, मतलब पाँच किलोमीटर कोई एरिया ऐसा नहीं जहां कोई बैंकिंग ना हो।
जी।
आज ये पूरा मैपिंग हो चुकी है, कोई क्षेत्र ऐसा नहीं जिसमें बैंकिंग फैसिलिटी ना हो, चाहे वो ब्रांच के रूप में ना हो, हो सकता है आपको ब्रांच ना दिखती हो, लेकिन वहां पर बीसी मौजूद है।
जी।
आपके क्षेत्र में अगर आप संपर्क करेंगे, जो भी आपकी अथॉरिटी मेरे ख्याल सरपंच रहेंगे या जो भी इस तरह की डिस्ट्रिक्ट लेवल की अथॉरिटी होंगी, तो आज की डेट में कोई पाँच किलोमीटर एरिया हिंदुस्तान का ऐसा नहीं है जिसमें कोई बैंकिंग आउटलेट ना हो, चाहे वो बीसी के रूप में हो, चाहे वो आरआरबी के रूप में हो, चाहे वो हमारे कमर्शियल बैंक के रूप में हो।
जी।
तो हम तो हर जगह पहुँचे हुए हैं, हो सकता है आपके जोधपुर में ना हो, तो आप संपर्क करें, आपको ज़रूर बैंकिंग की सुविधा सुविधा उपलब्ध होगी।
मैडम एक और चीज़, आपने कहा बीसी हैं, बहुत सारे ब्रांचेज हैं, सब अच्छे हैं, अच्छे सारे कर्मचारी आपके अच्छे हैं, पर फिर भी अगर किसी कस्टमर को, किसी किसान को अगर कोई शिकायत हो तो उसे कहाँ संपर्क करना चाहिए?
आजकल तो सुनील जी मतलब शिकायतों का तो ये हाल है कि मतलब जो आपका जितना सोशल मीडिया है उसमें मिनट मिनट की खबर और मिनट मिनट की कंप्लेंट रहती है।
जी हाँ। जी।
हमारे बैंक का Twitter हैंडल है, वेबसाइट है और हमारा खुद का ये व्हाट्सएप के द्वारा कई ऐसी जगहें हैं। इसके अलावा ब्रांच के अंदर तो शिकायत का एक बॉक्स रहता ही रहता है।
जी।
तो आज की डेट में तो मीडिया में कहीं भी कुछ भी हो जाए तो पूरा एक कंप्लेंट के लिए बहुत ही फोकस है कि कंप्लेंट्स रहनी नहीं चाहिए। आरबीआई इतना आजकल पर्टिकुलर है, अगर कोई आपकी शिकायत है तो प्लीज़ आप निकट की ब्रांच में सुविधा जो शिकायत बॉक्स रहता है, सुझाव बॉक्स रहता है, उसमें भी डाल सकते हैं, हमारे Twitter हैंडल पे लिख सकते हैं, सोशल मीडिया में वेबसाइट पे बता सकते हैं, नॉर्मल बैंक के एड्रेस पे चिट्ठी डाल सकते हैं, हर जगह सुनवाई होगी।
जी हाँ, ये पंजाब नेशनल बैंक है जो आपके साथ खड़ा है। आज हमने एक घंटे इनसे इस बारे में बात की। मैडम लास्ट का समय हमारे पास बचा हुआ है, क्या अपील करना चाहेंगे? लेकिन उससे पहले एक और चीज जो कि शायद मैं पूछना चाह रहा था रह गया, सैनिकों के लिए, क्योंकि जय जवान और जय किसान का नारा हमारे यहाँ पे चलता है।
हाँ, एक्चुअली आपने बहुत अच्छी बात कही।
जी हाँ, सैनिकों के लिए भी आपने कुछ स्पेशल स्कीम निकाली है।
हाँ, हमारे संस्थापकों का तो नारा ही जय जवान और जय किसान था।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
एंड पीएनबी ने अपनी जीवन शैली में दोनों नारे बहुत अच्छी तरह उतारे हैं, क्योंकि अभी आप देखिए हमने एक <clears throat> अपने सैनिक भाइयों के लिए भी, सभी आर्म्ड पर्सनल के लिए बैंक ने एक बहुत अच्छी स्कीम निकाली है, जो कि नाम है उसका रक्षक प्लस। उसमें जो भी खाता अगर आप खोलते हैं तो उसके अंदर आपका इंश्योरेंस कवर थर्टी लैक्स है और एयरफोर्स वगैरह के लिए तो वन करोड़ तक का है एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, दूसरा इंश्योरेंस भी है, प्लस जितनी भी सुविधाएँ हैं सब में कोई चार्ज नहीं है, बहुत ही मिनिमल कहीं कहीं चार्जेस है, अदरवाइज वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। और इसका उनको लाभ जरूर लेना चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी समय से डिमांड थी हमारे सैनिक भाइयों की, क्योंकि कुछ प्राइवेट बैंक्स ने ये सुविधाएं दी थी, तो हमारे बैंक ने आगे बढ़ के बिल्कुल प्राइवेट बैंक के जैसी मैचिंग उनको सुविधाएं दी हैं। और हमारी ब्रांचें अक्रॉस इंडिया सभी कैंट परिसर में हमारे पीएनबी की ब्रांचेस हैं। शुरू से ही कुछ बैंक का ट्रेडिशन है कि कैंट और कैंट के बाहर हमारे बैंकों की ब्रांच बैंक की ब्रांच ज़रूर होती है। तो मेरा सभी सैनिक भाइयों से निवेदन है, किसान भाइयों के साथ साथ, कि हमारे साथ खाता रखें, हमारे साथ जुड़ें और अगर कभी भी कुछ भी उनको ज़रूरत है तो bank will come at their door step.
Vibha ji, 125 साल के पंजाब नेशनल बैंक के लिए आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आप इसी तरह से हमारे किसान भाइयों के साथ, हमारे लोगों के साथ, भारतवासियों के साथ इसी तरह से जुड़े रहें और हमारी शुभकामनाएं हैं कि बड़े देश का ये बड़ा बैंक और भी बड़ा हो और अगली बार हम आपको फिर बुलाएंगे और आपसे फिर जानेंगे कि किस प्रकार से आप और आगे करने जा रहे हैं। और अगले सप्ताह हम फिर मिलेंगे आज ही के दिन, आज ही के समय, किसी और एक्सपर्ट के साथ, किसी और सब्जेक्ट के साथ। तब तक देखते रहिए A1TV।
नमस्कार, धन्यवाद।